हाय दोस्तों, हम जानेंगे जीएस के कुछ क्वेश्चनों के बारे में जो आजकल एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एक, सतपुड़ा पर्यटन स्थल किस राज्य में स्थित है? A Madhya Pradesh, B Jharkhand, C Punjab, D Haryana. इसका सही आंसर है ए यानी कि मध्य प्रदेश। क्वेश्चन नंबर दो, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? A Bihar, B Karnataka, C Maharashtra, D Manipur. इसका सही आंसर है डी यानी कि मणिपुर। क्वेश्चन नंबर तीन, बाउल गायन कहाँ का एक लोक रूप है? A Gujarat, B Bengal, C Karnataka, D Punjab. इसका सही आंसर है बी यानी कि बंगाल। क्वेश्चन नंबर चार, मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में स्थित है? A Tamil Nadu, B Orissa, C Kerala, D Andhra Pradesh. इसका सही आंसर है ए यानी कि तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर पाँच, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? A New York, B Vienna, C Paris, D Bern. इसका सही आंसर है बी यानी कि वियना। क्वेश्चन नंबर छः, बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म संदेश कहाँ पर दिया था? A Rajgriha, B Pataliputra, C Gaya, D Sarnath. इसका सही आंसर है डी यानी कि सारनाथ। क्वेश्चन नंबर सात, पंडवानी किस राज्य की प्रमुख कला शैली है? A Uttarakhand, B Chhattisgarh, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. इसका सही आंसर है बी यानी कि छत्तीसगढ़। क्वेश्चन नंबर आठ, बेगम अख्तर कला की किस विधा से संबंधित हैं? ए नृत्य, बी चित्रकला, सी संगीत, डी लोक कला। इसका सही आंसर है सी यानी कि संगीत। क्वेश्चन नंबर नौ, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन किस अनुच्छेद या आर्टिकल द्वारा किया गया है? ए अनुच्छेद अट्ठावन, बी अनुच्छेद इकसठ, सी अनुच्छेद चौसठ, डी अनुच्छेद सड़सठ। इसका सही आंसर है बी यानी कि अनुच्छेद इकसठ। क्वेश्चन नंबर दस, भूटान, चीन और म्यांमार की सीमा किस राज्य से जुड़ती है? A Paschim Bengal, B Sikkim, C Arunachal Pradesh, D Meghalaya. इसका सही आंसर है सी यानी कि अरुणाचल प्रदेश।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, संसद का वर्णन किस आर्टिकल में किया गया है? ए अनुच्छेद अट्ठावन, बी अनुच्छेद उन्यासी, सी अनुच्छेद एक सौ उनतीस, डी अनुच्छेद सौ। इसका सही आंसर है बी यानी कि अनुच्छेद उन्यासी। क्वेश्चन नंबर बारह, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? A Parshvanath, B Rishabhdev, C Neminath, D Mahavir. इसका सही आंसर है डी यानी कि महावीर। क्वेश्चन नंबर तेरह, राजकीय उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश नियुक्त होने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? A Shweta Pathak, B Sunita Verma, C Leela Seth, D Antima Raj. इसका सही आंसर है सी यानी कि लीला सेठ। क्वेश्चन नंबर चौदह, हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? ए नवपाषाण युग, बी पुरापाषाण युग, सी लौह युग, डी कांस्य युग। इसका सही आंसर है डी यानी कि कांस्य युग। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत की जनगणना कितने वर्ष के अंतराल पर की जाती है? ए पाँच वर्ष, बी आठ वर्ष, सी दस वर्ष, डी बारह वर्ष। इसका सही आंसर है सी यानी कि दस वर्ष। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.